तुम्हारी पूरी सभ्वेता की नीब आराम पर टिका है। आराम के दिशा पर प्रभाहित है। तुम्हारी उन्नती के संकल्प एशो आराम पर समर्पित है। तुम्हारी सभ्वताक का कॉम्पस आराम के दिख निर्ने करते हैं। जिसे तुम डेपलोप्मेंट कहते हो, उन्नती कहते हो, वो तुम्हारे लिए केबल स्रम को कम करना है। आराम को खरीद लेना है। आराम को बड़ा देना ही तुम्हारी पूरी संक्रिती सभ्वता का एक मात्रू देश। तुमने सुने होंगे, आराम हराम है, ये छोटा सा बाक्य, परन्तु इसमें सदियों का सार छुपा हुआ था। तुमने उपदेश तुसने, लेकिन उनको जीए नहीं। तुम जानते हो करोडो उपदेश को की उपदेश, जीते एक भी नहीं। फिर तुम्हारी जीवन का सार क्या रहेगा। जब तुम तुम्हारे अतीत के शिक्सा से विमुख हो चुके हो, फिर भविश्य अंधिरा में ही रहेगा। आराम हराम है, यह जानकर भी तुम्हारा पूरा सभ्यता आराम के ही दिशा पर भागती है। और इसे ही तुम डेपलोप्मेंट कहते हो। यह प्रकृति को मिनस्ट करकर बड़े बड़े इमारते, इनमें लगाया हुआ संग्मर्मर की प्रस्तरे, इनकी दिवारों में किया गया पेंटिंग के लिए कटी गई प्रिक्ष की आशु तुम्हें दिखाई नहीं देता। क्योंकि तुम्हें आराम चाहिए और आराम ही तुम्हारी सभिता की एक मात्रुदेश है। तुम्हारा मेडिकल साइंस, तुम्हारा टेकनोलोजी, तुम्हारा बिख्यान, तुम्हारा धर्म, तुम्हारा दर्शन, सिर्व आराम देने की नाम पर तुम्हें और आगे बढ़ा रहा है जब तक इस छोटे से बात पर तुम्हारा दृष्टी ना जाए जब तक इस छोटे से बात की बोथ जीवन में उतर ना जाए तब तक जीवन हजारों सफलता को प्राप्त करके भी बैर्थ हो जाएगा असफल रह जाएगा ये बात सुने हो तुम सुने हो इसके लिए लगता है कि इस बात में सार हो भी हमें क्या दुनिया तो आराम की तरह बढ़ रहा है ये तुम्हारे मनोविग्ञान में घुश किया है कि आराम के बिना जिन्देकी का कोई अस्तित्व ही नहीं है जबके सत्त तो बिल्गुल विप्रीथ है जहाँ पर आराम है वहाँ पर जीवन नहीं रहेगा जहाँ पर स्व्रम नहीं है वहाँ स्रीजन नहीं हो सकता वहाँ क्रियेशन नहीं हो सकता और पूरा स्रीश्टी क्रियेशन की सहयोगीता करता है स्रीश्टी की सहयोगीता करता है तुम स्रीश्टी से विमुक हो जाओगे तो फिर तुम जीवन से तुम जगत से विमुक हो जाओगे झाल, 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 झाल